जब भी आपको नाश्ते में या फिर चाय के साथ कुछ हल्का खाने का मन हो और ज़्यादा मेहनत करने का मन नहीं हो तो आप इस सिंपल Spicy Veg Toast की रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें। बनाना बहुत आसान है और टेस्ट आपको बहुत पसंद आएगा।
तो चलिए आज की मज़ेदार रेसिपी शुरू करते हैं।
Spicy Veg Toast बनाने के लिए मैंने यहाँ पे आधा कप besan लिया है और इसमें हम डाल देंगे सब्जियाँ। तो सब्जियों में मैंने यहाँ पे बारीक कटा हुआ प्याज लिया है, इसके साथ हम गाजर डाल देंगे, थोड़े से फ्रेंच बीन्स और टमाटर डाल देंगे। आप चाहिए तो इसमें हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं यहाँ पे Chilli flakes और लाल मिर्च पाउडर इस्तेमाल करूँगी। तो यहाँ पे थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया पत्ता डाल दें और इसके साथ हम इसमें डाल देंगे आधी छोटी चम्मच Garam masala पाउडर। अब हम इसमें स्वाद के अनुसार नमक डाल देंगे और इसके बाद हम इसमें एक छोटे चम्मच Chilli flakes डाल देंगे। अब हम क्या करेंगे कि इन सबको अच्छे से मिक्स कर देंगे। फिर हम इसमें पानी डाल के इसका एक थिक बैटर बनाएंगे। तो यहाँ पे अगर आपको Chilli flakes का इस्तेमाल नहीं करना है तो उसकी जगह लाल मिर्च पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब हम क्या करेंगे, इस बैटर को ढक देंगे और पाँच मिनट के लिए रख देंगे ताकि besan जो है वो थोड़ा फूल जाए और सब्जियाँ जो है वो थोड़ी सॉफ्ट हो जाए। पाँच मिनट यहाँ पे हो चुके हैं। तो ये हमारा बैटर जो है वो रेडी हो चुका है। तो अगर आपको थोड़ा सा कलरफुल बनाना है तो आप इसमें हल्दी पाउडर का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो यहाँ पे एक चौथाई छोटा चम्मच मैं हल्दी पाउडर डाल देती हूँ और इसे ऐसे मिला देती हूँ। ये देखिए थोड़ा कलरफुल दिखता है। अब हम चलते हैं टोस्ट बनाने के प्रोसेस में। तो टोस्ट बनाने के लिए आप वाइट ब्रेड या ब्राउन ब्रेड जो भी इस्तेमाल करना चाहते हैं वो कर सकते हैं। तवे के ऊपर थोड़ा तेल लगा के उसे ग्रीस कर ले और उसके बाद ब्रेड के स्लाइस को इसमें डिप करके तवे के ऊपर रख देना है। तो ब्रेड को ना डुबा के ऐसे छोड़ना नहीं है, बस एक बार ऐसे दोनों साइड से लगा के और उसके बाद ऐसे तवे के ऊपर रख दें। ये देखिए तेल हमने पहले ही तवे पे डाला है तो अलग से तेल डालने की ज़रूरत नहीं है। आप इसे दो मिनट धीमी आंच पे पक जाने दें, उसके बाद आप इसे ऐसे पलट दें। तो यहाँ पे besan जो है वो अच्छे से सेट हो गया है। ये देखिए ऐसे ब्राउन होने तक। besan को पकने में समय लगता है इसलिए हड़बड़ी नहीं करें। तो ये हमारा टोस्ट जो है वो दोनों साइड से अच्छे से पक गया है। ये देखिए। तो अब हम इसे गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो सर्व करने के लिए मैंने यहाँ पे Tomato केचप और हरी चटनी रखी है। इसके साथ ये besan वाले जो स्पाइसी टोस्ट है ना ये रख दी। तो जब भी आपको नाश्ते में कुछ हल्का फुल्का बनाना हो और ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है तो आप इस veg toast को बना सकते हैं। आप इसे बच्चों के टिफ़िन में भी दे सकते हैं, उन्हें भी बहुत पसंद आएगा। बस मिर्ची वहाँ पे कम इस्तेमाल करें। तो ये हमारा super tasty spicy veg toast जो है वो बन के तैयार हो गया है। तो यहाँ पे ना मैं थोड़ा सा खा भी लेती हूँ क्योंकि देख के तो बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है। तो आप इस सुपर टेस्टी और सिंपल टोस्ट की रेसिपी को ट्राई करें, ये आपकी फैमिली को बहुत पसंद आएगा। अगर आज की रेसिपी आपको ट्राई करने के बाद पसंद आए तो प्लीज़ आप इस वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।